नमस्कार दोस्तों सखी सहली में आपका स्वागत है मैं आज फिर एक गेम लेके आई हूँ जिसमें कोई टाइम लिविट नहीं है ये वन मिनट गेम नहीं है जिसके लिए हमको तयारी करना है जिसमें हमने चार कप लिए हैं जिसपे हमने लिख दिया है वन टू फाइफ और टेन आपको चार कप पर ये लिखना है ऐसे और फिर हमको लेना है वन टू और फाइफ और टेन के सिख्के जो ये गहरे बॉल में आपको ऐसे डाल देना है ऐसे रखना है और एक चम्मच जहिए आपको काटे वाला जिसकी जिसको खेलने के लिए हमको जरूरत पड़ेगी तो अब इस कप को हम पलट देंगे और इस गेम को वन बाइबन मेंबर खेलेगा जो होस्ट होगा जब भी एक मेंबर खेल के जाएगा तो उसको इधर उधर कपो कर देगा ताकि मेंबर को पता न चले कि किसमें उन टू या फाइब टेन लिखा हुआ है अब हमें क्या करना है कि इसमें टाइम लिमिट तो है नहीं है तो इस चम्मच की सहायता से हमको यह सिक्के उठाने हैं देखिए और हमको किसी भी गिलास में डाल देना एक बार अब इसमें दुबारा हम नहीं डालेंगे अब यह देखिए हम इसमें डाल दिया कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा उठे कि क्यों टाइम तो है नहीं लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दस मिनट तक लगा ले ऐसा भी नहीं हम कर सकते हुआ बहुत सारे मेंबर रहते हैं कि टी में तो अगर हम 10 मिनट तक ले लेंगे तो फिर कैसे खेलेंगे सब लोग इसलिए यह देखिए एक बार में पड़ गया इसमें अब इस और बच्चा है मेरा अब हमको इसको पलटके देखना है तो यह 10 का है जिसमें कि हमारा देखिए एक भी 10 का इसमें नहीं आया है यानि हमको इसमें 0 पॉइंट मिलेंगे अब यह देखती है यह 1 का है इसमें 1 का इक आया दो तीन चार कोई काम का नहीं है अब यह देखते हैं यह 5 का है इसमें एक भी 5 का नहीं है यह दो का है तो एक दो का है और यह बेकार तो देखिए हमने इतने सारे सिक्के डाले हैं लेकिन मेरे कोई सिक्के काम की नहीं है इतने तो अगर हम यह सोचें कि 10 हैं तो 10 पॉइंट हुआ तो नहीं हमको 10 को भी 1 पॉइंट मानना है और 1 को भी 1 पॉइंट मानना है तो हमारा देख कितना होता है 1, 2, 3, 4, 5 तो हमारे स्कोर होते हैं 5 इसमें सबसे ज़्यादा जिसका ये स्कोर होगा वो बिन कर जाएगा तो इसको आप पंक्चुल्टी गेम भी खिला सकते हैं ये बहुत अच्छा गेम है पंक्चुल्टी में भी मेंबर खिल सकते हैं फटाफट हो जाता है देर नहीं लगती है तो इस गेम को अगर अच्छा लगे मेरा ये गेम तो लाइक सब्सक्राइब और सेर अबश्य करें और अगर सब्सक्राइब ना किये हों तो सब्सक्राइब जरूर करें और आगे बताएं कि हम किस तिवहार के लिए अब गेम लेके आएं बहुत बहुत धन्यवाद